Natural language processing. इस वीडियो में मैं Natural language processing होता क्या है उसका मैं डेफिनेशन समझाने की कोशिश करूँगी। सबसे पहले तो नेचुरल लैंग्वेजेस क्या होती है, तो जो लैंग्वेज हम अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं, just like example English, Hindi, Gujarati, Malayalam, Tamil, Telugu, जो भी है, जो भी हम अपनी लैंग्वेज अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं उसको हम नेचुरल लैंग्वेज के कह सकते हैं, उसको हम नेचुरल लैंग्वेज से जानते हैं। तो Natural language processing क्या होता है कि हमारा कंप्यूटर है उसको हम अपना इनपुट देंगे जो हम अपनी भाषा समझते हैं वो, और हमारा कंप्यूटर भी हमें हमारी ही भाषा में हमको रिप्लाई दे, उसको बोलते हैं Natural language processing. उसका डेफिनेशन है natural language processing is analysis और generation of natural language text using computers. मतलब कि कंप्यूटर को खुद ही जनरेट करना है कि हम ह्यूमन ने कौन सी लैंग्वेज का यूज़ करके हमें इनपुट दिया है और हमें उसी लैंग्वेज का जो उसने क्वेरी दिया है हमें उसी लैंग्वेज में उसको रिस्पॉन्स देना है, रिप्लाई देना है। उसका एग्जाम्पल है language detection, machine translation, next word prediction, speech parsing and automatic query answering. Automatic query answering मतलब कि जो हमारा गूगल असिस्टेंट है वो जैसे ही हम उसमें हम अपना वॉइस डालते हैं तो वो हमें तुरंत ही रिप्लाई देता है। देन होता है स्पीच पार्सिंग, मतलब कि हम जो अपनी स्पीच एंटर करते हैं उसको वो पार्स करता है। फिर होता है नेक्स्ट वर्ड प्रिडिक्शन, मतलब कि सपोज कि हमने दिस लिखा है तो उसके पीछे इज आएगा, ऐसा वो, अ, बेसिकली वो प्रिडिक्ट करता है। देन मशीन ट्रांसलेशन, मतलब कि हमें, ए, हमने एक लैंग्वेज एज ए इनपुट दिया है और हमें उसको ट्रांसलेट करना है दूसरी लैंग्वेज में। जैसे कि हम हिंदी का इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं, इंग्लिश का गुजराती में, या फिर बंगाली टू इंग्लिश, इसको हम मशीन ट्रांसलेशन कह सकते हैं। और लैंग्वेज डिटेक्शन मतलब कि हमने जो इनपुट दिया है वो कौन सी लैंग्वेज में दिया है, चाहे वो फ्रेंच है, बंगाली है, हिंदी, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, वो कौन सी लैंग्वेज है वो उसको डिटेक्ट करने की कोशिश करेगा। तो ये है हमारा natural language processor, processing and उसका जो यहाँ पे यूज़ होता है वो उसके एरिया फील्ड्स।